समाधान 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 समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान स्वयम के संग सर्व का वो दिल से करे सन्मान कहता है ये समाधान समाधान समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान स्वयम के संग सर्व का वो दिल से करे सन्मान कहता है ये समाधान, समाधान, समाधान समाधान, समाधान, समाधान तनाव बन मुटाव की अगन से स्वयं तू संभले ठैसी मेशाद दूरिया दरारे मिटाए मन से जीवन बन जाएगा खुशियों की खान नमस्कार आदब सश्वय काल मिटन स्वागत है एक बार पुना आप सभी का करने समस्या का समाधान हमारे साथ हैं एक खास महमान कारिक्रम में मित्रों कुछ सुन्दर सी पंक्तियां किसे ने कहीं कि यदि आपके चंद मीठे बोल किसी का खून बढ़ा देते हैं तो ये भी रक्तदान है यदि आप किसी की पीट थपथपा देते हैं और उसकी थकान दूर हो जाती है तो ये भी श्रमदान है आप अपनी प्लेट में उतना ही भोजन लेते हैं जितना आपको चाही आप उसे व्यर्थ नहीं करते तो ये भी अन्यदान है और इन दानों के साथ एक सबसे बढ़ा दान होता है मित्रों वो है जीवन दान जो एक डॉक्टर पिशेंट को देता है मरीज को देता है और इस दान को करने वाली और अपनी जीवन का भी दान मानावता की सेवा अर्थ कर देने वाली दॉक्टर हीना मुकादम जी हमारी साथ है जो माउंट आगू के ग्लोबल होस्पिटल और रिसर्च सेंटर में सीनियर क्लिनिकल असोसियेट के रूप में अपनी सेवाएं दे रही हैं और साथ ही साथ ना कि वर लोगों के तन को ठीक कर रही है लेकिन मेडिटीशन के माध्यम से लोगों के मन को भी तंद्रोस्त कर रही है आए ऐसी डॉक्टर साहिवा का जिनोंने अपना जीवन सच मच मान हो था कि सेवा अर्थ अर्पित कर दिया है जीवन दान देने वाली ऐसी डॉक्टर का हम भी नंदन करते हैं आज के समाधान कारेक्रम में आपका पुना डॉक्टर हीना बहुत-बहुत स्वागता रभी नंदन है एक प्रश्ण मेरे जेहन में कल से उठ रहा था जब हमारी चर्चा समाप्त होई उसके पश्याद से कि मुंबई और पुने में आपकी पढ़ाई होई है परवरिश होई है इतनी चका-चौन्थ वाली इनद्जरियस लाइफ को छोड़ कर मुंबई में अपना ड्यूटीज करते थे तो ट्रैवलिंग में इतना समय जाता है वहाँ पर और ट्रैवलिंग में इतनी हमारी पूरी नेज़ी निकल जाते थे और जो चीज हमको चाहिए वहन को वहाँ पर नहीं मिलती थी जो ख़ुशी चाहिए, जो शान्ति चाहिए वहा पर हमको नहीं मिली जब कि हम सोचते हैं कि मुंबई जैसा शहर, मल् aniden सब लोग सुचते कि मुंबई देखें लेकिन हमारा कुछ और ही था कि मुंबई में हमारा जनम हुआ पले बड़े सारी स्कूलिंग और कॉलेज सब कुछ हुआ वहाँ पर लेकिन जैसे है कि किसी ने नजदीक से उस दुनिया को अगर देखाया तो उसको पता है कि उसके और जब हम्माउंट अबु में आए तो माउंट आबु में इतना एकांत मिला जो हमको चाहिए था हमेशा से एक सॉलिट्यूड है यहां पर यहां पर जो नेचर है और यहां पर जैसे हम जानते कि यहां पर हैड कोवार्टर में सबसेपहले तो बड़ा अट्रेक्शन था और जैसे कि खुली हवा में बैठ के मेडिटेशन करना, यह सम हमारे ले बहुत आकर्शन वाली चीज थी यहां की और दूसरी बात हमने यहां पर देखा था कि यहां पर ग्लोबल हॉस्पिटल है जो एक चैरिटरिपल हॉस्पिटल है और बचपन से हमारे मन में एक इच्छा थी कि हम गरीबों की सेवाय करें तो मुंबई तो बहुत कमोशल है और वह वहां पर हमें वह चांस शायद कभी नहीं मिलता तो यहां पर वह अपॉचिनेटी थी हमारी कि एक सेवा भी होगी और जो हमको चाहिए वो भी हमको मिलेगा इसलिए हमने वह अपॉचिनेटी ग्रैप करके हम यहां पर आगए सच मच माना सेवा तो सबसे बड़ी सेवा है धन कमा लेना या फिर एक अच्छे ओदे तक बहुत जाना वो बहले ही अपने आप में बहुतिक जगत का एक सम्मान लगता है लेकिन जब हम किसी गरीब की असहाय की सेवा करते हैं तो उसका सुख एक अलगी होता है तो क्या कभी इतने वर्षों में आपको ऐसा लगा कि यहां आई हूँ तो यह मेरा सही निर्ण है था कहीं कोई वो जो जगा चौन वाली बात है फिर से थोड़ी अगरशित नहीं करती कि थोड़ा जाओ ठेस्ट करो बिल्कुल नहीं अभी भी हम अगर मुंबई जाते है अपने परिवार से मिलने के लिए तो तीन-चार दिन से जादा नहीं रूप पाते और हमको ऐसे लगता है जल्दी से वापसाओ क्यूंकि इंच्छा होती है सेवा की और वो जो खुशी मिलती है सेवा के बाद तो वो बहुत अच्छा लगता है और अधे सेम टाइम हमको यह पर अपने लिए भी ताइम मिलता है एक और बात हमने सीकी स्पिरिशालिटी में आके कि वैल्यूइंग दसेल्फ कितना इंपॉर्टन है और मुंबई जैसे शेहर में आप भाग दौर कर रहे हो लेकिन अपने आप पे ध्यान नहीं दे रहे हो हम जाते हैं कि हम खुशी हमारे घर पे लाए लेकिन हम नहीं ला पाते और स्पिरिशालिटी में हमने सीका कि पहले सेल्फ केर इंपॉर्टन है और फिर दूसरों का केर नहीं तो दो पेशेंट्स हो जाएंगे फिर मैं बी और पेशेंट्ट भी तो ये सीका हमने अपने जीवन से कि self-care अपने आपको value करना जे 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 ये बात संदर बात है कि हम दो patient एक दुसरे को कैसे ठीक कर सकते पहले मैं खुद ही ठीक हो जाओ एक संदर और मैं तो फूर्ट सी बात इस बात के संदर में जाना चाहूँगा लोग भागे तो जा रहे हैं चाहे आप वहाँ भी देखें तो चाहे वो medical profession में हो या different profession में हो अपने आपको वक्त नहीं दे पाते हैं कि हम खुद को समय दें कहते हैं कि हमें वक्त नहीं मिलता और हम भार क्यों चाह रहे हैं खुशी लाने के लिए जैसे मैंने कहा तो आपको जब खुशी चाहिए तो अपने आपको भी समय देना पड़ेगा और हम ऐसे नहीं कह सकते हमेशा से कि हम बीजी हैं हमारे पस बहुत सारे पेशन्स हैं क्योंकि पॉम्बे जैसे शेहर में एक डॉक्टर अलग बाच्छे हॉस्पिटल से अटाच होते हैं और रात के बारा बजे घर पहुशते हैं ऐसे भी दॉक्टर्स हैं जो सुबाड अगर आप के बारा बजे पहुशेंगे तो कैसी लाइस्टाइल जी रहे आप एक डॉक्टर होकर इस बात को नहीं समझ पारे तो फिर पेशन्स को आप क्या कहेंगे अगर आप पेशन्स को कहेंगे कि वाकिंग करनी है ऐसे आपकी नीद अच्छी होनी चाहिए यह सब आप को समझे कि जो हम कहरे पहले हम करके दिखाए वो तो कहीं ना कहीं हमको टाइम निकालना ही पड़ेगा जी अपने शरीर के साथ अन्याय नहीं करना चाहिए इसकदर आप निकाए और सचमच ऐसी हेक्टिक लाइफ दिखाई देती है और फिर एक समय की परशाब देखन जो होता है बहुत बारी हो जाता है तो कैसे बैलेंस रखें आपके अनुबहुते सबको क्या कहना चाहिए जैसे जो हमारी सेवा है ग्लोबल हॉस्पिटल में हम इमर्जन्सी में काम करते है हम ओन-call रहते है 24 आज कभी हमको रात में दो बज़े कॉल होता है एक बज़े कॉ और एक बहुत अच्छी भावना है कि देने में ही लेना है तो बहुत खुशी मिलती है जब हम आके अपना समय देते हैं लोगों को तो ये एक है तो से हमने रीसेंट ही एक स्पिरिच्वल अक्टिविटी की थी आईसोनोवर मैट्रिक्स उसमें हमने सीका उस अक्टिविट जो हम इस पर ताइम स्पें करते हैं इसको इलिमिनेट कर सकते हैं तो ये जो एक्टिविटी हम करते हैं इस चोटे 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 ग्रूप्स में तो ये भी हमको इस सीखने को मिला कि कैसे हम बैलन्स रख सकते हैं इन सब चीजों का तो वो ध्यान में रखते हुए ये बैल समझ आ गई अभी, कि रिलेटिव जो आते हैं, वो बहुत दुख में आते हैं, कभी का बार उनके पास पैसे नहीं होते हैं, और वो जिस तरह से बोलेंगे, कि हमारे पेशन को देखो, ठीक होना चाहिए, हम आगे कहीं लेके जाए कि इसको बिलाओ, इसको बिलाओ, इसको बि आती है, और दूसरा कि, जैसे कि हमारे पास कोई वेस्ट थौट स नहीं होते दिन बर, तो हम मन से ठäकते नहीं हैं, इसलिए हमारी नीन भी, रिकवर हो जाती है, विकि जैसे ही बैट पे सोते हमको नीन आती है लोग सोचते हैं, आ इम्जंसी में काम करें, कि नीन भी नहीं कि क्या हम सुबह जल्दी उठकर के मेडिटेशन करें या रात को करें या बीच बीच में कुछ ऐसा वक्त आप निकालती है क्योंकि जो एक बात हम लोगों की चल रही है कि लोग समय की बात हमेशा कहते है कि वक्त हमें नहीं मिल पाता है क्या सजेस्ट करेंगी कहा कहा से टाइम चुराया जा सकता है थोड़ा-थोड़ा मेडिटेशन किया जा सकता है हमें एक बात याद आ रही है हमारे पापा हमको हमेशा कहते थे कि बच्चे जबी भी आप बस के लिए खड़े रहो टैक्सी के लिए खड़े रहो तो हमको दुआ पढ़ने के लिए कहते थे वो जिसको कहते है दुरूर शरीफ और हम वो पढ़ते थे और वो आदत हमको अभी भी है कि हम अगर बस के लिए खड़े रहेंगे या टैक्सी के लिए खड़े रहेंगे या चल रहे होंगे तो पापा ने हमको सिखाया था कि बच्चे वो टाइम भी वेस्ट नहीं करना है और खुदा को याद करना है तो यह हमारे में बचपन से था तो जब हम इधर भी आए तो जैसे कि इधर भी meditation करने को कहते हैं और ऐसा है कोई समय नहीं है उसका लेकिन फिर भी हमारे पास एक morning का समय और एक शाम का समय फिक्स होता है जब हम लोग साथ में ग्रूप में बैट की meditation करते हैं परन्तो हम समय को चुरा सकते हैं जैसे मैंने कहा ना कि हम बस के लिए खड़े हैं या दो पेशन के बीच में एक समय होता है जब आप थोड़ा सा कुछ सेकेंड फ्री होते हो उस समय आप meditation पहले आपको बैट के करना पड़ेगा फिर आपको आदत होगी कि ये छोटे-छोटे समय पर कर सकते हैं जब हम भोजन खाते हैं जैसे हम कहते हैं कि भोजन मौन में खाओ ये तो मेडिकल में भी सिखाया जाता है कि आपको ये तनी बार चूँ करके खाना है लेकिन लोग आज ये सब चीज़े भूल चुके है तो बहुत समय है उस टाइम पे भी आप meditation कर सकते हो क्योंकि हम कहते हैं जैसे अन वैसा मन तो वो एक समय है जब हम बॉक कर रहे होते हैं आजकल हम बॉक करते होते हैं तो कभी कर ग्रूप्स में जाते हैं वो भी एक अच्छी बात है लेकिन कभी कर हम अकेले अपने आपको समय दे और अकेले जब हम निकलते हैं तो एक सेल्फ करके निकल सकते हैं तो ये सब समय हैं जी आपने तो काफे सारा स्थान हमें गिना दिया कि यहां यहां हम मेडिटेशन के लिए निकाल सकते हैं अब तो हमारे पास लगता है कि बहुत वक्त रहेगा इसके लिए लंबे समय से आप पेशेंट्स को देख रहे हैं कुछ पेशेंट्स ऐसे होंगे जो मेडिटेशन करते होंगे और कुछ नहीं करते होंगे तो क्या आपको अंतर दिखाई देता है उन लोगों में कि जो मेडिटेशन कर रहा है उसकी रिकवरी कहीं जल्दी हो पा रही है और ज जो बताती है कि आप जब खुश रहते हो तो आपकी बिमारी जल्दी ठीक होती है और कहीं ऐसी रिसेर्च जो बताती है कि आपका इम्यून सिस्टम बूस्ट होता है जब आप खुश रहते हो और कहीं जैसे कि diabetes है, blood pressure, stroke है, heart problems है यह सब ठीक होते हैं जब आप खुश रहते हैं उन्होंने ग्रुप्स पे study की है तो यही हम देखते हैं क्यूंकि हम global hospital में काम करते हैं तो हमारे पास options हैं कि हम दोनों प्रकार के लोगों को देखते हैं तो देखते हैं कि cancer जैसी भीमारी भी अगर कोई BK patient, Brahma Kumaris के कोई follower को हो गई तो वो फिर भी इतना खुश रहते हैं Recently कुछ साल पहले हमारे पास एक भाई थे जिनको stomach cancer हो गया था और उनको पता था कि 6 मैने बाद यह शरी चोड़ेंगे लेकिन उनसे हमें इतना सीखने को मिला, वो इतने खुश रहते थे यह तक कि उनसे खाना भी नहीं खाया जाता था लेकिन वो खुश रहते थे, बस उनको देख के ही सब खुश होते थे ऐसे ही dialysis patients जो होते कितने बिमार पढ़ते हैं बार बार, उनको कुछ ना कुछ इंफेक्शन होता है कभी उनका जो फिस्टूला होता है जहांसे dialysis होता है वो फेल हो जाता है, तो बहुत दुख हमें होते हैं, रिलेटर्स भी वैसी दुख में होते हैं इसे ही हमारे पास जो meditation करते हैं जो यह जो अपास बहुत बहुत उनके बहुत बहुत बिलकुर। अलब लगध जो meditation है या इश्वर का ध्यान है उनसे जब जुड़े रहते हो पर्वाले से तो शयद हमारे अंदर उनकी वो शक्तिया आने लगते हैं और हमारी जो सोचने का जो तरीका है या फिर रियक्ट करने का तरीका है पुरी तरह से बदल जाता है। हमारी टॉलरेंस पावर बढ़ जाती है एक्चली परस्तितियों हर एक के जीवन में आती है लेकिन जो टॉलरेंस पावर डेवलप हो जाती है वो इस meditation से होता है। क्या इस meditation से बीमारियों को ठीक होते हुए भी आपने देखा है कि कोई ऐसी तकलीफ थी और फास्ट इंप्रूवमेंट तो होता है वो तो हम देखती हैं। क्या पूरी तरह से जहां से भी निराश भी हो जाता है उसे भी ठीक होते हुए देखा है। कहीं patients OPD में आते हैं और जो meditation करते हैं वो अपने experience हमारे साथ शेयर करते हैं। कि थायर जैसी बिमारी थी उनको और उन्होंने meditation किया और खुदा से vibrations लिए पर्मात्मा से vibrations लिए और अपने थायर ग्लाइन पर दी और उन्होंने और उन्होंने कहा कि उनके जो रिपोर्ट से वा सब नॉर्मल हो गए। ऐसे कही diseases लिए एक पेशन आमको कहा था पीसी ओडी था उनको और पीसी ओडी तक उनका ठीक हो गए और उनको जो भी प्रब्लम्स थी वह सब नॉर्मल हो गई तो ऐसे हमारे पास cat program होता है, coronary artery disease का जो प्रोग्राम होता है, हार्ट ब्लॉक जिसके साथ पेशन आते हैं। Meditation सरिफ यह नहीं है कि बैठो ध्यान में और हम कहीं और हैं, ऐसे नहीं है, उस खुदा से vibration लेना, और उनको सिखाय जाता है कि कैसे अपने pancreas पे vibrations दालो, और कैसे उसको command दो, कैसे auto suggestions दो, insulin secret हो रहा है, तो उससे कहीं recovery होती है। जी, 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 और कई भार medical science इस चीज़ को नहीं मान पाती है कि ऐसा हो सकता है क्या, blockages के लिए तो operation करने के ज़रत ही ज़रत पड़ेगी, लेकिन यह भी एक चमतकारी है कि meditation करके, या खुदा से हम जो बातें करते हैं, या उनकी vibration लेते हैं, और जो भी आपने auto suggestion की बात कह हैं, ताकि उनहीं भी अपनी इस तकलीफ में मदद मिले, वो अकेले तो नहीं कर पाएंगे, उनको पहले टेखनीक सीखनी पड़ेंगी, तो वो कहीं नजदीक के कोई brahma kumari center पर जा सकते हैं, और जो राजियों का meditation की हम बात कर रहे हैं, तो उसको साथ में include करना है, ऐसे न हम को आठ साल पेले thyroid हो गया तो हमारे लेविल्स बहुत आगे रहते थे, तो हमने भी meditation किया और उसको कैसे control में हम लेके आए, जब कि हम को चालू है medicine लेकिन बहुत कम dose पे चालू है, हम openly इस बात को बता रहे है कि कैसे हमने meditation से control किया, in fact, कभी को बार हमको migraine के headaches होते हैं, माइघेन हमें में क बता ही नहीं हम सको हम सकनू के हम क करता हम हिर गेां है जब कैसे माइडरे को हम कि दाल मोटी हम पेम इसे को ऑ 보여folde क। हम को चीए ह Français हमें डाता है बकिंदwe सच में आप अपने अनुभाव से चीज़ें रख रहे हैं तो बड़ा अच्छा लग रहा है कि आप खुद भी इस meditation का प्रभाव अपने जीवन पर देख रहे हैं और साथ ही वो परिवर्दन अनुभाव कर रहे हैं तो हमारे तो कभी भी अस्वस्त नहीं होंगे या होंगे भी तो जल्दी ठीक हा जाएंगे हमारी सारी समस्या चालू होती है जब हम दूसरों को देखते हैं या कोई expectations रखते हैं या दूसरों की चीजों में अपनी नाग डालते हैं तो दुखी हो जाते हैं तो एक class हुई थी बीच में हमारी जो phrase है not my circus not my monkeys उसका मतलब है none of my business तो यह एक चीज अपने जीवन में हम अपना सकते हैं कि दूसरों को देखके दुखी ना हो क्योंकि दुखी होंगे तो जरूर बीमार पढ़ेंगे जल्दी क्योंकि रिसर्च थी बीच में उसमें कहा ता कि अगर तीन महना आप किसी भी दर्द को पकड़ के रखते हो तो डेफिनेटली कुछ महनों में आपको कोई बीमारी आएगी जरूर यह रिसर्च वे थी बीच में तो एक याद रखे not my circus not my monkeys जुसरा जैसे रिसेंटली एक happiness day था ना 20th March को international happiness day तो उसमें एक हमने spiritual activity करवाई थी उसमें से एक दो चीज़े बहुत अच्छी है जो मैं mention करूंगी एक भाई ने कहा कि मैं जीवन में याद रखूंगा मस्त्र हो मस्ती में आग लगे बस्ती में और उसका मतलब है कि मैं खुश रहूंगा चाहे कुछ भी हो जाए जीवन में तो यह एक याद रखे हमने और तीसरी बात कि जीवन में ज क्लिफों से भी मुपत होते जाएंगे क्योंकि मुन रूप से मन से व्यक्ती जादा अभी मार हो जाता है और डॉक्टर्स भी आज के लिए कहते हैं कि साइको सोमेटिक हैं जो भी हैं बहुत जादा तो कैसी इस चीज़ के लिए भी आप कहेंगे कि मन जो है वो तंदूस्त रहे हमेशा क्योंकि हम कई बार खुश रहना चाहते हैं लेकिन वो खुशी रह नहीं पाती है क्योंकि हम खुशी सादनों में ढूनते हैं या हम ठेटर में जाके ढूनते हैं या हम बस्तूओं में ढूनते हैं और फिर दुखी होते है जब वो नहीं मिलती है तो लेकिन जै हमारे जीवन में एक होता है स्वीकार करना कहीं असी चीज़ in our life मेंगए जो हम बदल सकते हैं तो इनसान इस चीज़ को समझता ही नहीं और फिर दुखी होते जाता है कहीछ राओ resistance in our life हम कभी न कभी dropped subtil हम कहीछ जीवन समझना ही पड़ेगा और जितना हम स्विकार करेंगे उतना हम खुश रहेंगे जे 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 हम स्विकार नहीं करना चाहते कई चेज़ों को ये बात तो सच है और उसके कारण ही तकलीफ हमारी बढ़ती जाती है Meditation में आपको लगातार इस बात का जिक्र कर रही है कि हम खुदा से जोड़ जाते हैं क्या उनकी मदद का कुछ आपको ऐसा संदर अनुभव है कि कई बार आपने कहा कि हड़बड़ी वाली स्थिती रहती है हॉस्पिटल में भी कोई ऐसा केस था कोई ऐसी परिस्थिती थी जबकि आपको लगा कि बहुत ही क्रिटिकल सी सिचवेशन है और सचमच खुदा ने मेरी मदद किया करके सबसे ज़ञ़ा जो क्रिटिकल में होता है वो हमारे संसकारों की तक्कर होती है जब हम ऐसे सिचवेशन में काम करते हैं और हम कुछ ऑरडर करेंगे और कोई नहीं करेगा तो जम अब हम अपने आपको नौ साल पहले देखते हैं, तो हमको बहुत गुस्सा आता था, कि हर चीज पर अफेक्ट होनी चाहिए, हमने कहा दिया तो यह ऐसे होना चाहिए, और अगर वो नहीं हुआ था, हमको बहुत गुस्सा आता था, लेकिन फिर जो उसकी मदद मिली हम को, हम लोगों को समझने लगे, हम समझने लगे कि वो अपनी capacity से काम कर रहे हैं, और अगर हम चिड़ चिड़े हो गए, दुखी हो गए, तो patient सफर करेगा, तो वो एक understanding आ गई, नहीं तो एक होता है, कि मैं doctor हो, यह staff है, और फिर वो घुस्सा आना, तो वो घुस्से को अप करती है, जब हम क्रिटिकल केर में काम करते हैं, और कोई patient serious होता है, और उनको देखते हैं, और दूसरी चीज हमको लगता है, कि लोगों को सुनना बहुत इंपोर्टन है, कॉम लोगों को सुनते नहीं हैं, तो हम एक कोस करवाते हैं, आपर विहासा, values in health care, a spiritual approach, उसमें के ए उनको क्या देना है मुझे, फिर, तो ये help करता है, क्या ये qualities आपको लगता है, कि सच मच ऊपर से खुदा ही भरता चला जा रहा है, और मैं तो ऐसे नहीं थी, लेकिन आप पूरी तरह से में परिवर्तित होती जा रही है, ज़रूर, ज़रूर, ये उसी की मदद है, जो हम परिवर्तन हो गए, ये हमारा कुछ है ही नहीं यहां पर, जो खुदा की मदद मिली, उसी को हमने जीवन मिलाया, ये हमारा कुछ है नहीं, ये उसी की मदद है, बिल्कुल, ब्रुमख कुमारी, भारत वर्ष में तो अलग-अलग धर्म के लोगों के साथ कारे कर रहे हैं, वो Muslim भाई बहने हैं या Christians हैं, Sikh हैं, क्या आपकी ऐसे भी परीचय में रहे हैं, जो भी देशों में भी हैं और वहाँ पर भी प्रमा कुमारिस के से लाए हो रहे हो। जी, जी, जरूर, अभी December में ही एक रिट्रीट थी, मांट डाबू में, IPI रिट्रीट, और Gulf Countries से Muslim देशों से लोग यहाँ पर आये थे, meditation सीखने के लिए, उसमें सब Arabs भी थे, और सब Muslim भेने थी उसमें, और भाई भी थे Muslims, और हम जब उन से मिले तो हमको इतना अच्छा गूम रहे थे, लेकिन इतनी छोटी जगा है, यह मांट डाबू, और यह इतने संपन देशों से आये थे, उनको कोई कमी नहीं है पैसे की, लेकिन जो शान्ती उन्होंने एक्स्पिरियंस की यहाँ पर और इतने खोश हो के गए, और लास डे पर तो वह सब रो रहे थे, औ सेंटर्स पर आते हैं, मेडिटेशन करते हैं, और फिर अपने घर पर वापस जाते हैं, तो देखिए, बाहर के लोग इतना फाइदा उठारें, तुदेश वाले भी ज़रूर फाइदा उठारें, चलिए, आपकी एक मंगल कामना है, शुब कामना है, और गुमा गुमारिस तो सच मुच सभी को खुलाने मंतरण देती हैं, कि सभी आएं, और जिस शांती की तलाश है, उस शांती को प्राप्त करें, उस खुदा तक भी पहुँचें, जिसे वो पाना चाहते हैं, चलिए, डॉक्टर लिन, आज के लिए पुना, आपने इतने प्यार से हमारे सभी द होना होगा कि ना हिंदू बनेगा, ना मुसल्मा बनेगा, इंसान की ओलाद है, इंसान बनेगा, सच मुच इंसानियत का धर्म बहुत सुन्दर धर्म है, जहां किवल प्रेम ही प्रेम है, आनन्द ही आनन्द है, अपनत्व ही अपनत्व है, लेकिन ये तबीत संभव होता है जब आध्यात्म हमारे जीवन में हो जब सभी को हम रूह की नजर से देखें आत्मा की नजर से देखें कि हम सब आपस में भाई-भाई हैं जैसे हम कावी करते थे कि हिंदू, मुस्लिम, सिखिसाई आपस में हैं भाई-भाई तो ये नाता किस रूप में भाई-भाई का आत्मिक नाता ही तो है ना जो हमें एक सुत्र में बानता है और ये तब भी संभा हो पाता है जब हम खुदा को भी सही रूप में जानते हैं परमात्मा को सही रूप में जानते हैं कि हम उस एक मालिक के बंदे हैं उस एक पिता की स तो फिर आपस में क्यों मन मुटाओ, आपस में क्यों लड़ाई जगडे, क्यों न उसे सहीं रूप में जान करके हम आपस में प्रेम, शांती और सवहाद से रहें, ना केवल बाहरी सुकून, लेकिन भीतर का भी जो सुकून और शांती है, वो सचमच इस आध्यात्म से और इ मुलाकात होगे, नमस्कार. समधान, समधान, समधान